Hello everyone and welcome back to my channel Learners Hub. तो आज जो हम लोग पोएम डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है The Lady of Shalott, जो कि एक British poet Alfred Lord Tennyson के द्वारा लिखा गया है। तो इस पोएम को बेसिकली ईयर 1932 में लिखा गया है और ईयर 1933 में इसे पब्लिश किया गया था और फिर ईयर 1942 में यानी 9 साल बाद इस पोएम का एक दूसरा वर्जन या एक रिवाइज वर्जन पब्लिश किया गया था, जिसमें कि Alfred Lord Tennyson ने काफ़ी सारे माइनर चेंजेस किए थे और इस पोएम को उन्होंने एक बेहतर क्लैरिटी देने की कोशिश की थी। तो इस पोएम को एक्चुअली मिडिएवल एजेस के अराउंड यानी जब इंग्लैंड में किंग आर्थर का रूल था तो उस समय के अराउंड इस पोएम को सेट किया गया है और किंग आर्थर के ही टाइम पीरियड के कुछ कैरेक्टर्स से और फिगर से इंस्पायर होकर Alfred Lord Tennyson ने इस पोएम को लिखा है। तो इस पोएम को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को इस पोएम से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बताना चाहता हूँ ताकि आगे चलकर आप लोगों को ये पोएम अच्छे से समझ में आ जाए। तो सबसे पहली बात तो ये है कि इस पोएम को दो वर्जन्स में पब्लिश किया गया है। तो एक तो है 1933 का वर्जन जिसमें कि टोटल 20 स्टैंजास लिखे गए हैं और दूसरा है ईयर 1942 का वर्जन जिसमें कि टोटल 19 स्टैंजास लिखे गए हैं। और दोनों ही वर्जन्स की एंडिंग जो है वो एक दूसरे से थोड़ी अलग है और उसकी स्टोरी में थोड़ा डिफरेंस है, जिसमें कि 1942 वाला जो वर्जन है उसकी स्टोरी की एंडिंग थोड़ी बेटर तरीके से की गई है, उसमें अंडरस्टैंडिंग और क्लैरिटी थोड़ी ज़्यादा है और इसीलिए वो वर्जन थोड़ा ज़्यादा वेल नोन है और पॉपुलर है। फिर दूसरी बात ये है कि इस पोएम को lyrical बैलेड्स के फॉर्म में लिखा गया है और इस पोएम को टोटल 4 पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। तो lyrical बैलेड जो है वो एक ऐसी टाइप की ट्रेडिशनल वर्स पोइट्री है जिसमें कि कॉमन लैंग्वेज का यूज़ किया जाता है और इसके टॉपिक भी डे टू डे लाइफ से डील करते हैं और ये आम लोगों के लिए यानी कॉमन लोगों के लिए डिज़ाइन किया गया है ताकि वो लोग भी इसे इंजॉय कर सके, वो भी बिना लिटरेरी क्वालिटी को रिड्यूस किए। और अब इसका तीसरा और सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इस पोइट्री का जो टाइटल है The Lady of Shalott, उसमें जो लेडी का जिक्र किया गया है वो असल में इलेन नाम की एक लेडी पर बेस्ड है और काफ़ी सारे इंग्लिश लिटरेचर के वर्क्स में उन्हें इलेन दी वाइट और इलेन दी फेयर के नाम से भी जाना जाता है। और इलेन असल में एस्टोलेट नाम के एक काल्पनिक या फिक्शनल सिटी में पली बड़ी होती हैं, जिसकी वजह से उन्हें इलेन ऑफ एस्टोलेट भी कहा जाता है। और काफ़ी सारे राइटर्स तो एस्टोलेट सिटी को अपने वर्क में शैलेट ही लिखते थे, तो यही फ्रेज इलेन ऑफ एस्टोलेट ही फर्दर डेवलप होकर The Lady of Shalott में परिवर्तित हो गया।
तो इस पोएट में हमें एक मिस्टीरियस लेडी के बारे में बताया गया है जो कि सारा दिन एक जादुई कपड़े को बुनती रहती है और उस पर एक श्राप होता है कि वो सीधे सीधे यानी अपनी खिड़की से बाहर की दुनिया को और कैमलॉट नाम के एक महल को नहीं देख सकती है, वरना उस पर उस श्राप का कहर बरसेगा। और इस पोएम के लास्ट में फाइनली उस लेडी की डेथ हो जाती है। तो चलिए अब ये तो हो गया इस पोएम से रिलेटेड काफ़ी डिटेल इन्फॉर्मेशन। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए आज का जो हमारा पोएम है The Lady of Shalott, इसे हम लोग शुरू करते हैं। तो इसके फर्स्ट पार्ट की शुरुआत कुछ इस तरह से होती है कि On either side the river lie long fields of barley and of rye that clothe the world and meet the sky, and through the fields the roads run by to many towered Camelot, and up and down the people go gazing where the lilies blow, round an island there below the island of Shalott. तो इन लाइंस में हमें यहाँ पर दो जगहों के बारे में बताया गया है, जिनमें से पहला तो है कैमलॉट जो कि किंग आर्थर का कासल है, और दूसरा है शैलट जो कि एक आइलैंड का नाम है और जहाँ पर एक मिस्टीरियस लेडी कैद है। तो इस स्टैंजा का ओवरऑल मीनिंग ये है कि एक बहती हुई नदी है और उस नदी के बगल में जौ यानी बार्ली और राई के फसल का खेत है जो कि दूर दूर तक फैली हुई है। यानी मान लीजिए कि एक बहती हुई नदी है और उस नदी के बगल में खूब लंबी लंबी खेत है जो कि बार्ली और राई के अनाज से भरी हुई है, और वो बार्ली और राई के फसल दूर दूर तक वहाँ के ज़मीन को किसी कपड़े की तरह ढककर रखे हुए हैं। और वो खेत के फसल इतने दूर तक ज़मीन में ऐसे फैले हुए थे कि ऐसा लग रहा था जैसे कि वो ज़मीन और आकाश दूर जाकर कहीं मिल जाएंगे। और उस बार्ली और राई के खेत या फील्ड के बीच में से एक रोड या रास्ता जाता है जो कि वहाँ से सीधे कैमलॉट के कासल की तरफ जाता है। और उस कैमलॉट के कासल या पैलेस में कई ऊंचे-ऊंचे टावर्स हैं। और जब वहाँ के लोग उस रास्ते से होकर जाया करते हैं तो वो लोग उन लिली के फूलों को देखा करते हैं जो कि शैलट आइलैंड के नीचे के तरफ या उसके किनारे की तरफ उगे होते हैं। तो बेसिकली शैलट जो आइलैंड है वो नदी के बीच रास्ते में स्थित है और जो कि थोड़ी ऊंचाई पर है, और कैमलॉट जो कासल है वो थोड़ी नीचे की तरफ लोकेटेड है और बीच में जो ज़मीन है जिसमें कि खेत है और चलने के लिए रोड है, उसके बगल में एक नदी है जो कि शैलट आइलैंड से बहते हुए कैमलॉट की तरफ आ रही होती है। फिर इसके नेक्स्ट स्टैंजा में पोएट ये लिखते हैं, Willow whiten, aspen quiver, little breeze dusk and shiver, through the waves that run forever, by the island in the river, flowing down to Camelot. Four grey walls and four grey towers overlook a space of flowers, and the silent isle embowers the Lady of Shalott.
तो इन लाइंस में विलो वाइटन का मतलब है एक तरह के पेड़ जिसके पत्ते थोड़े सिल्की होते हैं। फिर एस्पेन भी एक पेड़ का नाम होता है जो कि काफ़ी लंबे होते हैं और बहुत ज़्यादा हिलते रहते हैं, इसीलिए यहाँ पर एस्पेन क्विवर लिखा हुआ है जिसका मतलब है टू शेक। फिर शिवर का मतलब है कांपना, आइल का मतलब है आइलैंड और इम्बावर्स का मतलब है चारों तरफ से घिरे रहना या कवर्ड रहना। तो इस स्टैंजा में पोएट हमें उस शैलेट आइलैंड की जो सराउंडिंग है वो हमें उसका एक डिटेल डिस्क्रिप्शन देते हैं और वो हमसे ये कहते हैं कि विलो नाम का जो पेड़ होता है ना वो पेल या फीका पड़ चुका है और एस्पेन नाम का जो लंबे लंबे पेड़ हैं वो हवा चलने की वजह से हिल रहे हैं या कांप रहे होते हैं। और शाम के समय यानी डस्क के टाइम पे जब थोड़ी हल्की हवा चलने लगती है तब उस समय नदी के सतह के ऊपर एक हल्की सी हलचल होती है और वो नदी का पानी नॉन स्टॉप उस शैलेट आइलैंड से होते हुए वो कैमलॉट के कासल की तरफ बढ़ता रहता है। और शैलेट आइलैंड के बीच में या उसके ऊपर एक बिल्डिंग होता है जो कि चार ग्रे कलर के दीवारों से और चार ग्रे कलर के टावर से बना होता है, यानी स्क्वायर शेप में बना होता है। और उस बिल्डिंग के चारों तरफ एक फूलों का बगीचा है और उस शान से शैलेट आइलैंड में एक लेडी भी वहाँ पर कैद है उस बिल्डिंग में, जो कि चारों तरफ से घिरा होता है और जिसे लोग The Lady of Shalott भी कहते हैं। फिर इसके थर्ड स्टैंजा में पोएट ये लिखते हैं, by the margin willow wails slide heavy barges trailed by slow horses and unhailed the Shalott fleeteth silken sailed skimming down to Camelot, but who hath seen her wave her hand or at the casement seen her stand, or is she known in all the land the lady of Shalott. तो इन लाइंस में विलो का मतलब है वही पेड़ जिसके बारे में हमने पिछले स्टैंजा में डिस्कस किया था। फिर वेल का मतलब है कवर्ड यानी ढका हुआ। फिर बार्जेस का मतलब है एक तरह का हैवी बोट या नाव जिसकी सरफेस बिल्कुल फ्लैट होती है और उसे भारी भरकम सामान को ट्रांसपोर्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। फिर ट्रेल्ड का मतलब है फ्लो यानी बहना। अनहेल्ड का मतलब है अननोटिस्ड यानी किसी चीज़ पर ध्यान ना जाना। फिर शैलॉप का मतलब है हल्की किस्म की नाव या बोट जो कि नॉर्मल फिशिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और केसमेंट का मतलब है विंडो यानी खिड़की। तो इस स्टैंजा में पोएट बेसिकली हमसे ये कहते हैं कि उस नदी के किनारे पर या उसके बगल से एक विलो ट्री का लाइन लगा होता है और जो कि वहाँ के एरिया को यानी नदी के किनारे वाली जगह को घेरे रखता है या कवर किए रहता है। और वहाँ के नदी पर से काफ़ी भारी भरकम नाव, फिर कुछ घोड़े जो कि काफ़ी धीरे धीरे जाया करते हैं और इसके साथ ही कुछ हल्की किस्म की नाव भी वहाँ से कैमलॉट की तरफ स्मूथली जाया करती है।
तो पोएट एक्चुअली हमसे यहाँ पर ये पूछते हैं कि वो एरिया इतना बिजी है कि वहाँ से इतने सारे नाव गुजरते हैं, घोड़े जाते हैं, तो क्या उनमें से किसी ने भी The Lady of Shalott को वहाँ पर हवा में हाथ को हिलाते हुए या वेव करते हुए नहीं देखा? क्या उनमें से किसी ने भी उसे खिड़की पर खड़े होते हुए नहीं देखा? क्या कोई उसे जानता भी है कि वो कौन है, या वो सिर्फ उसके नाम The Lady of Shalott से ही इस पूरे आइलैंड पर जानी जाती है? फिर इसके फोर्थ स्टैंजा में पोएट ये लिखते हैं, Only reapers reaping early in amongst the bearded barley, hear a song that echoes cheerly from the river winding clearly down to towered Camelot, and by the moon the reaper weary, piling sheaves in upland airy, listening whispers this the fairy Lady of Shalott. तो इन लाइंस में रीपर का मतलब है वो लोग जो फसल कटाई का काम करते हैं, जब फसल पूरी तरह से बड़ी हो जाती है तब। फिर बियर्डेड बार्ली का मतलब है कि जब जौ की अनाज पूरी तरह से या अच्छी तरह से बड़ी हो जाती है तब उस वक्त के फसल को बियर्डेड बार्ली कहा गया है। और पाइलिंग शीव्स का मतलब है अनाज का ढेर। तो इस फोर्थ स्टैंजा में पोएट वही पिछले थर्ड स्टैंजा की ही बात को कंटिन्यू रखते हैं कि क्या किसी ने भी लेडी ऑफ शैलट को नहीं देखा है। और इस स्टैंजा में वो हमें इसके आगे का डिटेल देते हैं और वो ये कहते हैं कि सिर्फ वही लोग जो सुबह-सुबह फसल कटाई के लिए खेत में आया करते हैं वो लोग ही उस लेडी के मधुर आवाज़ को और उसके मधुर गाने को सुन पाते हैं जो कि नदी के पानी के ऊपर गूंज रहा होता है जब वो नदी का पानी कैमलॉट के कासल की तरफ आगे बढ़ रहा होता है। तो उस नदी के पानी के ऊपर उसकी स्वीट आवाज़ या उसके गाने की आवाज़ एक एको क्रिएट करती है जब वो कैमलॉट की तरफ बह रहा होता है। और रात के समय जब चाँद बाहर निकल आता है और जब वो रीपर्स काम करते करते थक जाते हैं और वो फिर उस कटी हुई फसल को इकट्ठा करने लग जाते हैं हिल्स के ऊपर, तब उस वक्त उन्हें उस लेडी की गाने की स्वीट आवाज़ सुनाई देती है और वो फिर अपने आप से ही ये कहने लगते हैं कि ये आवाज़ तो उस फेरी लेडी की है, यानी The Lady of Shalott की है। तो चलिए अब ये तो हो गया इस पोएम का फर्स्ट पार्ट और अब हम चलते हैं इसके सेकंड पार्ट की तरफ। तो इसके सेकंड पार्ट की शुरुआत कुछ इस तरह से होती है कि There she weaves by night and day a magic web with colors gay. She has heard a whisper say, a curse is on her if she stay to look down to Camelot. She knows not what the curse may be, and so she weaves steadily, and little other care hath she, the Lady of Shalott.
तो इन लाइंस में मैजिक वेब का मतलब है टैपेस्ट्री या किसी प्रकार का कपड़ा या कालीन, और कलर्स गे का मतलब है something which is colourful and glorious. तो इन लाइंस में पोएट हमसे ये कहते हैं कि उस शैलोट आइलैंड पर एक बिल्डिंग या एक टावर है और उस टावर के भीतर एक मिस्टीरियस सी लेडी है जो कि वहाँ पर दिन रात लगातार वो एक कलरफुल और मैजिकल टैपेस्ट्री को यानी एक कालीन को बुनती रहती है। और उस लेडी ने ऐसा सुना होता है, यानी अपने आसपास के लोगों से ऐसा कहते हुए या फुसफुसाते हुए ऐसा सुना होता है कि उस पर एक श्राप है और वो श्राप ये है कि अगर उस लेडी ने सीधे सीधे या डायरेक्टली अपने खिड़की से कैमलॉट के कासल की तरफ देख लिया तो फिर उस लेडी के ऊपर उस श्राप का कहर बरसेगा। तो अब वो श्राप का कहर किस रूप में आएगा, क्या होगा, ये सब तो उस लेडी को नहीं पता। तो इसीलिए वो लेडी इन सब बातों पे ज़्यादा ध्यान नहीं देती है और वो अपना फोकस सिर्फ उस जादुई कालीन या कपड़े को बुनने में लगाए रखती है। और फिर इसके सेकंड स्टैंजा में पोएट हमसे ये कहते हैं कि उस लेडी के रूम में एक जादुई शीशा या मिरर वहाँ के दीवार पे टंगा होता है, जिसमें कि वो लेडी बाहर जो भी हलचल हो रहा होता है, यानी जो खिड़की के बाहर जो भी एक्टिविटीज़ चल रही होती है, वो सारी एक्टिविटीज़ को वो लेडी उस जादुई शीशे के थ्रू देख पाती है। बट वो इमेजेस थोड़े धुंधले या ब्लर टाइप में होते हैं। तो वो लेडी उस शीशे में वो उन रास्तों को देखती है जो कि कैमलॉट के कासल की तरफ घूम जाते हैं या मुड़ जाते हैं। फिर वो उन नदियों के ऊपर या उसके सतह के ऊपर जो गोल गोल हलचल होती रहती है वो उसे देखती है। वो उन गांव के गंभीर या सीरियस किसानों को देखती है जो कि वहाँ से गुजरते रहते हैं। और इसके साथ ही वो उन लड़कियों के जो लाल रंग के क्लोक होते हैं वो उन्हें भी देखती है जब वो यंग गर्ल्स उसके टावर के पास से मार्केट की तरफ जा रही होती हैं। फिर इसके थर्ड स्टैंजा में पोएट हमसे ये कहते हैं दैट ओकेशनली या कभी-कभी वो मिस्टीरियस लेडी उस शैलोट आइलैंड के पास से वो कुछ यंग और चीयरफुल लेडीज़ के जो ग्रुप वहाँ से जाया करती हैं वो उन्हें देखा करती है, या कभी-कभी वो उन चर्च के जो ऑफिशियल होते हैं यानी क्लर्जी मैन या पंडित होते हैं वो उन्हें वहाँ से स्लोली स्लोली अपने घोड़े के ऊपर जाते हुए देखा करती है। और इसके अलावा वो कभी-कभी एक छोटे से घुंघराले बालों वाले चरवाहे को देखती है या एक लंबे बालों वाले सेवक को देखती है, यानी किसी नोबल मैन के सर्वेंट को जो कि लाल रंग के कपड़ों को पहनकर कैमलॉट की तरफ जा रहा होता है, वो उन्हें देखती है। और कभी-कभी वो मिस्टीरियस लेडी दो नाइट को एक साथ वहाँ से जाते हुए अपने ब्लू कलर के मिरर में देखती रहती है। बट वो लेडी इस बात से थोड़ी अपसेट होती है कि उसके पास ऐसा कोई नाइट नहीं है जो कि उसे प्यार करे और उसके तरफ वफादार रहे।
और अब इसके फोर्थ स्टैंजा में पोएट हमसे ये कहते हैं कि भले ही उस लेडी के पास ऐसा कोई नाइट नहीं है जो कि उसे प्यार करे या उसके प्रति वफादार रहे, बट स्टिल वो लेडी अपने उस जादुई कालीन या कपड़े को बुनने में ही खुश रहती है and she loves to do it. और वो लेडी उस कालीन में वो उन पिक्चर्स को या वो उन ब्यूटीफुल साइट्स को वीव करती है या बुनती रहती है जो कि वो लेडी अपने उस जादुई शीशे में देखती है। यानी जो भी उस शीशे में बाहर की दुनिया की रिफ्लेक्शन होती है वो लेडी वो सब कुछ देख पाती है और वो लेडी उन सभी इमेजेस को अपने कलरफुल टैपेस्ट्री या क्लोथ में वीव कर देती है या बुनती रहती है। और कभी-कभार रात के समय जब सब कुछ बिल्कुल शांत होता है तब उस समय वो लेडी कभी-कभार किसी शव यात्रा को देखा करती है, यानी किसी फ्यूनरल प्रोसेशन को देखा करती है जो कि पूरी सजावट के साथ और पूरी लाइटिंग और म्यूज़िक के साथ वहाँ के रास्तों पर से बाहर निकाला जाता है और वो कैमलॉट के कासल की तरफ ले जाया जा रहा होता है। और एक बार जब चाँद पूरी तरह से आकाश में ऊपर की ओर उठा होता है तब उस समय वो लेडी एक न्यूली वेड कपल को यानी एक नए नवेले शादी के जोड़ी को वहाँ से जाते हुए और उन्हें रोमांस करते हुए देखती है और तब उस समय वो ये कहती है I am half sick of shadows. यानी वो लेडी जब भी किसी फ्यूनरल प्रोसेशन को यानी किसी शव यात्रा को या किसी न्यूली वेड कपल को देखती है या वहाँ से गुजरते हुए देखती है तो वो काफ़ी फ्रस्ट्रेट हो जाती है क्योंकि वो लाइफ के उन सभी इवेंट्स में पार्टिसिपेट नहीं ले सकती। तो चलिए अब ये तो हो गया इस पोएम का सेकेंड पार्ट और अब हम इसके तीसरे पार्ट की ओर चलते हैं। तो इसके थर्ड पार्ट की शुरुआत कुछ इस तरह से होती है कि A bow shot from her bower eaves, he rode between the barley sheaves, the sun came dazzling through the leaves and flamed upon the brazen greaves of bold Sir Lancelot. A red cross knight for ever kneeled to a lady in his shield that sparkled on the yellow field beside remote Shalott. तो इन लाइंस में बो शॉट का मतलब है कि जब एक तीर या एरो को धनुष में सेट करके जब उसे छोड़ा जाता है तो जो डिस्टेंस वो तीर या एरो ट्रैवल करता है उस थोड़े से समय में या उस क्षण भर के समय को हम बो शॉट कहते हैं। फिर बावर ईव्स का मतलब है वो टावर या बिल्डिंग का ऊपरी हिस्सा जिसमें कि वो लेडी रह रही होती है। फिर ब्रेजन ग्रीव्स का मतलब है ब्रास या पीतल से बना हुआ शील्ड या कवच। फिर रेड क्रॉस नाइट जो यहाँ पर वर्ड है वो एक कैरेक्टर का नाम है जिसे कि पोएट ने एडमंड स्पेंसर के एक पोएम द फेरी क्वीन से लिया है। और सर लैंसलॉट जो यहाँ दूसरा वर्ड है वो एक नाइट का नाम है जो कि किंग आर्थर के जो राउंड टेबल था वो उसके एक इम्पॉर्टेंट मेंबर थे। तो इस थर्ड स्टैंजा में पोएट एक्चुअली हमें एक नए कैरेक्टर से इंट्रोड्यूस करवाते हैं जिसका नाम सर लैंसलॉट है।
तो इस थर्ड पार्ट के फर्स्ट स्टैंजा में पोएट हमसे ये कहते हैं कि एक दिन जब वो लेडी अपने ऊंचे से टावर में बैठकर वो अपने जादुई मिरर में देख रही होती है, तभी अचानक से उस लेडी को एक नाइट का थोड़ा सा इमेज दिखाई देता है, बिल्कुल क्षण भर के लिए, और वो मोमेंट इतना थोड़े समय के लिए होता है कि उस नाइट के इमेज को या उसके प्रेजेंस को किसी एरो यानी किसी तीर के धनुष से छूटने के बाद जो डिस्टेंस होता है उससे उसे कंपेयर किया गया है। फिर पोएट इसके आगे के लाइंस में ये कहते हैं कि वो नाइट जिसका नाम सर लैंसलॉट है, वो बार्ली के फील्ड में से होते हुए यानी जौ के कटे हुए फसलों के बीच में से होते हुए वो वहाँ से जा रहे होते हैं, और जब सूरज की चमकदार रोशनी पत्तों के बीच में से होते हुए जब वो सर लैंसलॉट के ब्रास से बने हुए शील्ड पर या पीतल के बने हुए शील्ड पर रिफ्लेक्ट होता है तो वो शील्ड किसी आग की तरह चमक उठता है। और सर लैंसलॉट के शील्ड पर एक रेड क्रॉस नाइट का पिक्चर बना होता है, जिसमें कि वो रेड क्रॉस नाइट एक लेडी के सामने अपने घुटनों पर खड़ा होता है, और वो शील्ड या कवच उस वीरान आइलैंड के बीच में या वहाँ के पीले रंग के खेत के बीच में वो वहाँ पर किसी आग की तरह चमक रहा होता है। फिर इसके नेक्स्ट स्टैंजा में पोएट ये लिखते हैं, The gemmy bridle glittered free, like to some branch of stars we see hung in the golden galaxy. The bridle bells rang merrily as he rode down to Camelot. And from his blazoned baldric slung a mighty silver bugle hung, and as he rode his armor rung beside remote Shalott. तो इन लाइंस में जमी ब्रिडल का मतलब है घोड़े की लगाम या एक तरह का पट्टा जिसमें कि कुछ अनमोल रत्न या किसी प्रकार की मणि लगी हो, और बैल्ड्रिक का मतलब है एक तरह का बेल्ट जिसमें कि योद्धा लोग तलवार या कुछ और रखते थे। तो इस स्टैंजा का ओवरऑल मीनिंग ये है कि सर लैंसलॉट जिस घोड़े पर बैठकर जा रहे होते हैं, उस घोड़े की जो लगाम होती है उसमें कुछ अनमोल या कीमती रत्न लगे होते हैं, जो कि ऐसे चमक रहा होता है जैसे कि ब्रह्मांड में या गैलेक्सी में सितारे चमकते हैं। तो इस तरह से इन दो चीज़ों को कंपेयर किया गया है। और फिर आगे के लाइन में पोएट ये कहते हैं कि उस लगाम में जो छोटी-छोटी बेल्स या घंटियाँ लगी हुई होती हैं, उनमें से एक प्यारी सी आवाज़ सुनाई देती है जब वो घोड़ा कैमलॉट की तरफ स्लोली स्लोली आगे बढ़ता है। और इसके साथ ही सर लैंसलॉट के पास एक डेकोरेटेड बेल्ट होता है जिसमें कि एक सिल्वर हंटिंग हॉर्न यानी एक चांदी से बना हुआ एक शिकार में इस्तेमाल किए जाने वाला हॉर्न उस बेल्ट से अटैच्ड होता है या लटक रहा होता है। और सर लैंसलॉट के कवच से यानी जो उन्होंने पहन रखा होता है उसमें से एक बेल यानी घंटी की तरह आवाज़ सुनाई देती है जब वो उस वीरान आइलैंड से होते हुए कैमलॉट की तरफ आगे बढ़ रहे होते हैं।
फिर इसके नेक्स्ट स्टैंजा में पोएट हमसे ये कहते हैं कि जब सर लैंसलॉट कैमलॉट की तरफ उस नीले आकाश के नीचे से आगे बढ़ रहे होते हैं, तब आकाश बिल्कुल साफ होता है, वहाँ पर कोई बादल नहीं होता है। और तब उस समय जिस घोड़े पर सर लैंसलॉट बैठकर जा रहे होते हैं उसकी सीट को काफ़ी प्रीशियस ज्वेलरी से सजाया गया होता है, जिसकी वजह से वो सीट या सैडल काफ़ी ब्राइटली चमक रहा होता है। और सर लैंसलॉट ने जो हेलमेट पहना होता है उसमें एक पंख या फेदर लगा होता है और वो हेलमेट किसी आग की तरह जल रहा होता है या चमक रहा होता है। और पोएट फिर सर लैंसलॉट और उनके हेलमेट को किसी मीटियोर से कंपेयर करते हैं जो कि रात के समय सितारे से भरे आकाश को पूरी तरह से प्रकाशित कर देता है और अपने पीछे एक रोशनी छोड़ जाता है। तो पोएट सर लैंसलॉट और उनके हेलमेट को एक चमकती हुई मीटियोर से कंपेयर करते हैं। और यहाँ पर बियर्डेड मीटियोर का मतलब है सर लैंसलॉट का वो चमकता हुआ हेलमेट जिसमें कि एक पंख लगा होता है। फिर इसके नेक्स्ट स्टैंजा में पोएट हमें सर लैंसलॉट का थोड़ा और डिटेल डिस्क्रिप्शन देते हैं और वो हमें ये कहते हैं कि सर लैंसलॉट का जो फोरहेड है यानी उनका माथा जो है वो धूप में आने की वजह से काफ़ी चमक रहा होता है और वो काफ़ी हैंडसम लग रहे होते हैं। और उनका घोड़ा जब धीरे धीरे चलता है तो उस घोड़े की नाल यानी उसकी हूफ जो है वो इतनी अच्छी तरीके से पॉलिश की गई होती है कि वो किसी मेटल की तरह शाइन कर रहा होता है। और जब सर लैंसलॉट कैमलॉट की तरफ आगे बढ़ रहे होते हैं तब उनके हेलमेट के नीचे से उनके कोयले जैसे काले और घुंघरेले बाल यानी उनके ब्लैक कर्ली हेयर हवा में फ्लोट करने लगते हैं जब वो वहाँ से कैमलॉट की तरफ आगे बढ़ रहे होते हैं। और जब वो वहाँ के नदी के किनारे से होते हुए वो कैमलॉट की तरफ जा रहे होते हैं तभी उनकी एक इमेज या उनकी एक छवि उस लेडी के जादुई शीशे में फ्लैश करती है या रिफ्लेक्ट करती है जब वो वहाँ से टीरा लीरा नाम का एक गाना गाते हुए या गुनगुनाते हुए वहाँ से आगे बढ़ रहे होते हैं, तभी उनकी एक इमेज उस लेडी के मिरर में फ्लैश हो जाती है। तो इन लाइंस में बर्निश्ड हूफ्स का मतलब है घोड़े की चमकती हुई नाल। और अब इस थर्ड पार्ट के आखिरी स्टैंजा में पोएट हमसे ये कहते हैं कि जब वो लेडी सर लैंसलॉट के रिफ्लेक्शन को या उनके इमेज को अपने जादुई शीशे में क्षण भर के लिए देख लेती है तो वो उनकी तरफ ऐसे अट्रैक्ट हो जाती है कि वो फिर अपना सारा काम काज छोड़कर, यानी वो जो अपना कालीन या टेपेस्ट्री के जो बुनाई का काम कर रही होती है वो उसे छोड़कर और अपने हैंडलूम के मशीन को छोड़कर वो अपने रूम में पहले तो तीन बार चक्कर लगाती है और फिर वो अपने खिड़की के पास खड़े होकर वो नीचे के तरफ जो लिली के फूल खिले होते हैं वो उन्हें देखती है। फिर वो सर लैंसलॉट के हेलमेट को और उनसे अटैच उसके एक पंख को देखती है और फाइनली फिर वो लेडी सीधे कैमलॉट के कासल की तरफ देखने लगती है।
तो जैसे ही वो लेडी कैमलॉट के कासल की तरफ देखती है तो वो टैपेस्ट्री या वो कालीन जिसको वो पहले बुन रही होती है वो वहाँ से बाहर निकल कर उड़ने लगता है या फ्लोट करने लगता है और वो जादुई शीशा साइड से क्रैक हो जाता है। और तभी उस लेडी को ये समझ आ जाता है कि अब वो मिस्टीरियस या वो अजीब सा श्राप अब शुरू हो चुका है और अब उसके ऊपर उस श्राप का कहर बरसने वाला है। जिसके बाद फिर वो लेडी रोने लगती है और वो ये कहती है the curse is come upon me. तो चलिए अब ये तो हो गया इस पोएम का थर्ड पार्ट और अब हम देख लेते हैं इसके फोर्थ यानी इसके आखिरी पार्ट को। तो इसके फोर्थ पार्ट की शुरुआत कुछ इस तरह से होती है कि In the stormy east wind straining, the pale yellow woods were waning, the broad stream in his bank complaining, heavily the low sky raining over towered Camelot. Down she came and found a boat beneath a willow left afloat, and round about the prow she wrote, The Lady of Shalott. तो इन लाइंस में स्ट्रेनिंग का मतलब है कोई चीज़ को डैमेज करना या चोट पहुंचाना, फिर वेनिंग का मतलब है टू डिक्रीज यानी तादाद में कम होना, और प्रो का मतलब है नाव का सामने वाला हिस्सा। तो इस स्टैंजा में पोएट हमसे ये कहते हैं कि जब उस लेडी के ऊपर उस श्राप का असर शुरू हो जाता है तब सबसे पहले तो वहाँ पर खूब तेज़ तूफ़ानी हवाएं चलने लगती हैं जो कि ईस्टर्न साइड से यानी पूर्वी दिशा से बह रही होती हैं, और उन तेज़ तूफ़ानी हवाओं की वजह से जितनी भी जो पेड़ों पर पीले रंग के पत्ते हो गए थे वो सभी टूट कर गिरने लगते हैं और तादाद में कम होने लगते हैं। और इसके अलावा जो वहाँ पर नदी का पानी होता है उसमें से भी अजीब सी आवाज़ें आने लगती हैं और ऐसा लगता है जैसे कि वो नदी कुछ कहना चाहती हो या कुछ शिकायत करना चाहती हो। और फिर आसमान से उस एरिया में और कैमलॉट के टावर की तरफ खूब तेज़ बारिश होने लगती है, जिसकी वजह से वो लेडी फिर अपने टावर को छोड़कर वो अपने टावर से नीचे उतर आती है। और फिर वो एक विलो ट्री के पास या एक विलो ट्री के नीचे उस लेडी को एक खाली नाव मिलता है, जिसके बाद फिर वो लेडी उस नाव के सामने वाले हिस्से में वो वहाँ पर अपना नाम लिख देती है। तो वो ऐसा क्यों करती है ये तो हमें इसके आगे के स्टैंजा में पता चलेगा। तो अब इसके नेक्स्ट स्टैंजा में पोएट हमें ये कहते हैं कि वो लेडी अपने इस जर्नी को इसी तरह से कंटिन्यू रखती है और वो अपने नाव में भीतर बैठने से पहले वो उस बहते हुए नदी को और उसकी गहराई को देखने लगती है जो कि कैमलॉट के नीचे की तरफ बहते हुए जा रही थी। और फिर वो किसी प्रॉफिट की तरह या फॉर्च्यून टेलर की तरह जो कि लोगों का भविष्य बताते हैं, वो उनकी तरह वो अपने आने वाले भविष्य को देख लेती है और उसी वक्त उसे ये समझ आ जाता है कि उसके साथ क्या दुर्घटना घटने वाली है। और फिर थोड़ी देर बाद जब दिन ख़त्म होने लगता है और रात शुरू होने वाली होती है, तभी वो लेडी क्या करती है, वो उस चेन को रिलीज़ कर देती है या वो उस चेन को छोड़ देती है या खोल देती है जो कि उस नाव को ज़मीन से पकड़े हुए थे।
और फिर वो लेडी उस नाव में लेट जाती है और वो नाव फिर उसे उस लेडी को बहाकर ले जाने लगता है। फिर इसके नेक्स्ट स्टैंजा में पोएट हमसे ये कहते हैं कि वो लेडी जब उस नाव में लेटी हुई होती है तब उस वक्त उस लेडी ने एक वाइट कलर के लंबे से लूज गाउन को पहन रखा होता है जो कि हवा में फ्लोट कर रहा होता है एज द विंड मूव्स। और जब वो लेडी उस नाव के द्वारा रात के समय कैमलॉट की तरफ आगे बढ़ रही होती है तब उस समय उस लेडी के ऊपर पेड़ों से कुछ हल्के हल्के पत्ते गिर रहे होते हैं और फिर वो एक सैड सा स्पिरिचुअल गाना गाने लगती है, यानी अपना आखिरी गाना जो कि वहाँ के सभी लोग सुन रहे थे जहाँ से भी वो लेडी होते हुए जा रही थी। यानी वो खेतों के बीच में से और वादियों के बीच में से जब वो लेडी गुजर रही थी तब वहाँ के सभी लोग उस लेडी के आखिरी गाने को सुन पा रहे थे। फिर इसके नेक्स्ट स्टैंजा में पोएट हमसे ये कहते हैं कि वो लेडी जो गाना गा रही होती है वो एक सैड सा स्पिरिचुअल या धार्मिक भजन टाइप का सॉन्ग होता है जो कि कभी तो वो एकदम ज़ोर से गाती है और कभी वो एकदम धीमे गाने लगती है। और वो लेडी इस गाने को इसी तरह से कंटिन्यू रखती है जब वो नाव में कैमलॉट की तरफ बहते हुए जा रही होती है। और फिर धीरे धीरे उस लेडी का खून यानी उसका ब्लड फ्रीज़ होने लगता है या जमने लगता है और उसकी आँखों की कलर या लाइट डार्क होने लगती है, बट फिर भी वो कैमलॉट के टावर की तरफ देखती रहती है। तो अब ऐसा उस लेडी के बॉडी के साथ या तो उस रात के ठंडे वेदर की वजह से होता है या तो उस श्राप की वजह से होता है जिससे कि वो अपनी सारी ज़िंदगी डरती रही। और उस लेडी का बोट कैमलॉट के टाउन के किनारे पहुंचने से पहले ही उस लेडी की डेथ हो जाती है, यानी उसका गाना गाते गाते बीच में ही उसकी डेथ हो जाती है। और अब इस पोएम के आखिरी दो स्टैंजाज में पोएट बेसिकली हमें ये बताते हैं कि कैसे वो लेडी फाइनली कैमलॉट पहुंचती है और कैसे फिर उसकी डेड बॉडी उस टाउन के भीतर नाव में ट्रैवल करती है। तो पोएट हमें ये कहते हैं कि जब वो लेडी कैमलॉट के टाउन के किनारे पहुंचने वाली होती है तभी गाना गाते गाते उसकी बीच में ही डेथ हो जाती है और फिर उसकी मृत शरीर के साथ ही वो लेडी उस बोट में बहते बहते कैमलॉट के टाउन के अंदर पहुंच जाती है। तो वो नाव उस लेडी के डेड बॉडी को टाउन के भीतर लेकर जाता है, जो कि उस टाउन के डिफरेंट डिफरेंट एरिया जैसे कि वहाँ के टावर्स, घर की बैल्कनी, फिर गार्डन, गैलरी, तो वो उन सभी जगहों के बीच में से होते हुए वो उस लेडी के डेड बॉडी को लेकर जा रहा होता है। और उस लेडी का फेस काफ़ी फीका पड़ चुका होता है, काफ़ी पेल हो चुका होता है, बट फिर भी उसके फेस पर एक शाइन होती है उसके पेलनेस के बाद भी।
और फिर वहाँ के नगर के जो सभी लोग होते हैं, जैसे कि नाइट्स, लॉर्ड, लेडीज़ और शहर के जो कॉमन सभी लोग होते हैं, वो उस नाव के आसपास आकर जमा हो जाते हैं। यानी जो घाट होता है या फिर लकड़ी का प्लेटफॉर्म होता है जिसे हम वॉर्फ कहते हैं, वो वहाँ पर आकर जमा हो जाते हैं। और वो लोग फिर उस नाव के सामने वाले हिस्से में जो उस लेडी ने अपना नाम लिखा होता है, वो लोग उस नाम को पढ़ने लगते हैं, The Lady of Shalott. और फिर वो लोग ये सोचने लगते हैं कि आखिर ये सब क्या हो रहा है, ये लेडी कौन है। और फिर वहाँ के जगमगाते पैलेस में जो रॉयल पार्टी की आवाज़ आ रही होती है वो भी शांत पड़ जाती है। और जितने भी जो लोग होते हैं किंग आर्थर के राउंड टेबल के इम्पॉर्टेंट नाइट होते हैं, वो सभी इस दृश्य को देखकर या इस व्यू को देखकर काफ़ी घबरा जाते हैं और वो सब डर के मारे वो लोग अपने आप के ऊपर क्रॉस का साइन बना लेते हैं। बस सर लैंसलॉट ही उनमें से एक ऐसे व्यक्ति होते हैं जो कि उसके तरफ आगे कदम बढ़ाते हैं और उसे देखने के बाद वो ये कहते हैं कि इस लेडी का फेस कितना प्रिटी है, भगवान इस पर रहम करे और इस पर अपनी दया दिखाए, The Lady of Shalott. तो इस तरह से ये पोएम ख़त्म होता है एंड आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ and thank you for watching.